जितने भी धरने प्रदर्शन आज तक हुए हैं, वो किन लोगों ने किए हैं और उनके क्या परिणाम निकले हैं, अगर आपके पास इसकी स्टडी है, आपके पास इसका डाटा है, आपके पास इसकी याद, इसकी मेमोरी, इसका अनुभव है, आपके पास समाचार पत्रों में, कटिंग में कहीं इसकी जानकारी है, तो आप ये देख सकते हैं कि भारत में आज तक भी अलग अलग संगठनों का अलग अलग व्यक्तियों का अलग अलग लोगों के द्वारा अलग अलग संस्थाओं के द्वारा हुआ।
Sura mere majjapamma daṭṭhānaṃ veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
धरना प्रदर्शन समण संघ नहीं करता, एजिटेशन समण संघ नहीं करता, विरोध प्रदर्शन समण संघ नहीं करता। संघों के नियम हैं ये। संघों के नियम है कि संघ सड़क पर जाके हल्ला नहीं मचाते, मांग नहीं करते, वो सरकारों से आमने सामने बात नहीं करते, लड़ते नहीं। अधिकतर लोगों को ऐसा लगेगा कि ये क्या बात हुई, यहाँ तो उनतीस के उनतीस लाख संगठन लगातार लगातार सरकारों पे हमला करते हैं, सरकारों के प्रमुख लोग हैं उन पर हमला करते हैं, उनका नाम ले लेके उनको कोसते हैं, सड़कों पे आंदोलन करते हैं, महीने महीने दो दो महीने सड़कों पर रहते हैं, खूब चिल्लाते हैं, बसों में जाते हैं, मीडिया के सामने खूब ज़ोर ज़ोर से वक्तव्य देते हैं, मंचों से खूब दहाड़ते हैं, रैलियां निकालते हैं। यहाँ तक कि साहब Kanshiram जी ने भी कई बार प्रदर्शन किए, बाबा साहब ने भी कई बार प्रदर्शन किए। बाबा साहब के तो प्रतीकात्मक होते थे, जैसे मंदिर में घुसना या पानी में पानी को पीना। पर संघ सड़क पर प्रदर्शन या किसी भी तरह से कोई एजिटेशन या कोई विरोध प्रदर्शन नहीं करते हैं, ना ही करेगा। तो फिर करेगा क्या और क्यों नहीं करेगा? ये सवाल इसलिए बहुत जरूरी है क्योंकि लगातार लगातार लोग हमारे धरना प्रदर्शन करेंगे, एजिटेशन करेंगे और वो आपको उसमें खींच के लेके जाने के लिए बोलेंगे। और जो जवान लड़के हैं जो उसमें वो कहेंगे कि ऐसा क्यों नहीं हुआ, क्या कारण है, क्या बात हुई। तो मैं यहां ये स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि जो कमजोर होते हैं, जो टूटे हुए होते हैं, जो बिखरे हुए होते हैं, उनको ये काम करने ही होते हैं, क्योंकि मजबूर जो होगा, बिखरा हुआ जो होगा, वो हर हालत में अपने आक्रोश को दबाने के लिए, निकालने के लिए चिल्लाएगा, भागेगा, दौड़ेगा, झपटेगा। इसलिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है क्योंकि धरना प्रदर्शन कमजोरों को और कमज़ोर बनाते हैं और उनकी कमजोरी का प्रदर्शन करते हैं। इस बात को मैं आपको इसलिए समझा सकता हूँ कि आप जितने भी धरने प्रदर्शन आज तक हुए हैं वो किन लोगों ने किए हैं और उनके क्या परिणाम निकले हैं। अगर आपके पास इसकी स्टडी है, आपके पास इसका डाटा है, आपके पास इसकी याद, इसकी मेमोरी, इसका अनुभव है, आपके पास समाचार पत्रों में, कटिंग में कहीं इसकी जानकारी है, तो आप ये देख सकते हैं कि भारत में आज तक भी अलग-अलग संगठनों का, अलग-अलग व्यक्तियों का, अलग-अलग लोगों के द्वारा, अलग-अलग संस्थाओं के द्वारा हुआ कोई भी धरना प्रदर्शन कामयाब नहीं रहा, बल्कि और अत्याचार बढ़ गए हैं। जो बहुत ज़्यादा कामयाब रहे हैं वो 2 अप्रैल 18 का सामूहिक प्रदर्शन, वो सांघिक प्रदर्शन था, संघ का प्रदर्शन, बड़ा प्रदर्शन। उसमें कोई संगठन नहीं था, उसमें कोई व्यक्ति नहीं था, वो सामूहिक था, वो कामयाब हुआ। लेटेस्ट का उदाहरण देखेंगे ट्रकों वाला, जो ट्रकों का, ड्राइवरों का आंदोलन शुरू भी नहीं हुआ, उससे पहले ही कामयाब हो गया। आप देखेंगे कि जो किसानों का आंदोलन था वो दो स्टेट का था, पर उसको समर्थन सबका था और वो कामयाब हो गया क्योंकि वो सांघिक था, संघ में था। इसके अलावा जितने भी धरना प्रदर्शन हुए हैं वो सिर्फ ये बताने के लिए होते हैं कि हम कितने कमजोर हैं और हम कितने लाचार हैं। अभी जो आजकल की सनसनी है और जो सनसनी सोशल मीडिया पे है, 24 घंटे या 48 घंटे रहेगी, बहुत ज़्यादा 2-3 दिन चलेगी, उसके बाद नहीं चलेगी। फिर कोई और सनसनी आएगी, कोई और आएगी ब्रेकिंग न्यूज़, फिर और हमारे लोगों का डाइवर्जन होगा और अपनी एनर्जी उसमें लगाएंगे। डॉक्टर रितु सिंह का कोई केस है, कोई वो एडॉक पे नौ नौकरी करती थी, क्या कहानी हुई क्या नहीं हुई अंदर की कोई नहीं जानता, पर आरोप प्रत्यारोप लगते हैं। उनके साथ में एक वकील भी हैं, वहां उनकी बात सुनी गई या नहीं सुनी गई, वो वकील सुप्रीम कोर्ट के हैं, कोर्ट में जा सकते थे, जाए ना जाए उन्हें पता होगा, हो सकता है कोर्ट ने उनकी बात ना सुनी हो। वो धरने पर बैठ गई। धरने पे जब बैठता है व्यक्ति तो वो सोचता कुछ नहीं है। धरने पे बैठने वाले को आज के समय भी और पहले के समय भी हाइलाइट्स मिलती हैं, बहुत ज़्यादा उसको न्यूज़ में, पेपर में, मीडिया में, चर्चा में स्थान मिलता है, उससे वो हाईलाइट होता है, उससे उसका जो व्यक्तित्व है वो निकल के आता है और जो व्यक्ति का चेहरा है वो आगे बढ़ता है। ये स्वाभाविक है। ये इसलिए स्वाभाविक है क्योंकि जो व्यक्ति धरना प्रदर्शन देगा उसका वहाँ पर हर हालत में चेहरा जाएगा जाएगा, आवाज़ जाएगी जाएगी। उसके साथ में कुछ लोग और भी आते हैं, जो अलग अलग संगठनों के आते हैं। वो समर्थन में आते हैं, भाषण देते हैं, जोरदार भाषण देते हैं, जीने मरने की कस्में खाते हैं और चले जाते हैं। फिर दूसरा आता है, फिर तीसरा आता है, फिर चौथा आता है, फिर पांचवा आता है। रौनक और मेला लगा रहता है। बीच बीच में कॉल आती है, छः तारीख को हम सब इकट्ठे होंगे, अब छब्बीस तारीख को इकट्ठे होंगे, अब पच्चीस तारीख को इकट्ठे होंगे। लोग आते हैं, मेला सा लगा रहता है, मीडिया आजकल आता है, लोकल मीडिया है, मेन स्ट्रीम मीडिया तो आता नहीं, और वहाँ उन सबका काम चलता रहता है। कुछ को बाइट्स मिलती रहती हैं, कुछ चलते रहते लगता है ऐसा है कि जैसे बड़ा क्रांतिकारी काम हो रहा है। पर धरने पे बैठने से पहले डॉक्टर रितु सिंह ने क्या कोई सामाजिक, कोई सांघिक मीटिंग की? क्या किसी संस्था से, सामाजिक संस्था से या बुद्धिजीवियों से या इंटेलेक्चुअल लोगों से कोई मंत्रणा की, कोई बातचीत की? क्या जो पुराने लोग हैं जो धरने प्रदर्शन पर बैठते रहे जीवन भर, क्या उनके अनुभव को लिया? क्या वहाँ से कुछ सीखा? क्या कुछ जाना कि इनके एंड क्या होते हैं? जब सारी चीज विरोध में होती है तो कई बार तो ये प्रार्थना करता है बैठने वाला कि मुझे यहाँ से उठने के लिए कोई बहाना मिल जाए। बारिश में, धूप में, सर्दी में कोई सुनने वाला नहीं, पड़े रहो वहाँ, कोई नहीं सुनते। आप टेंट वेंट लगा के ठंड में, बारिश में, गर्मी में पड़े रहो, खाना खाओ, बैठे रहो, लोग आते रहेंगे जाते रहेंगे, होता कुछ नहीं है। या तो पुलिस उठा के फेंकेगी और या फिर तरस जाओगे कि कोई आके जूस पिला दे और इस धरने प्रदर्शन को समापन कर दे रेस्पेक्टेबल तरीके से, एक बहुत अच्छे तरीके से कर दे ताकि इज्जत बची रहे। इज्जत बचानी भारी पड़ जाती है। सरकारों को फर्क नहीं पड़ता। एक धरना, दो धरना, चार धरना, दस धरना चलते रहने से सरकारों को अच्छा लगता है, क्योंकि सरकारों को लगता है कि उनमें कुछ पावर है। वहाँ के जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है उसको लगता है कुछ पावर है। आप उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते क्योंकि आप अकेले हो, आपके पीछे कोई नहीं है, आप समूह में सांघिक रूप से नहीं आए हो, आप इंडिविजुअल हो, इंडिविजुअल संस्था हो। आपके नाकामयाब होने की गारंटी है और आपके साथ जो लोग आ रहे हैं वो सिर्फ अपने चेहरे चमका रहे हैं, आपके साथ साथ चेहरे चमका रहे हैं और आपका भी चेहरा चमक रहा है। जो धरने पे बैठता है वो चाहे फेल हो या पास हो, पर बहुत सारे लोग उसको बुलाते हैं, <coughs> वो एकल स्टार बन जाता है। एकल स्टार मतलब तारा बन जाता है जो तेजी से चमकता है और फिर बुझ जाता है, क्योंकि दूसरा तारा आना है, फिर तीसरा तारा आना है। ये धरने प्रदर्शन पे स्टार बनते रहते हैं, लोगों उसमें अपनी ऊर्जा एनर्जी देते रहते हैं, पर परिणाम कुछ नहीं आता। ऐसे किसी धरने से, किसी अलग-अलग तरह से जो प्रदर्शन होते हैं उससे आज तक कोई परिणाम नहीं आया। अभी मेरठ की घटना है, दो काउंसलर सरेआम पिटे मेरठ महानगर में, दोनों ही अलग-अलग पार्टियों के, दोनों ही सवर्णों की पार्टियों के।
कोई बात उठा रहे होंगे, बात क्या है हमें नहीं पता, पर विरोधी लोगों ने मारा <coughs> और दोनों ही समण हैं। अच्छी पिटाई हुई उनकी, खूब वीडियो वायरल हुए। वहां पर एक नेता गया उनकी सहानुभूति में, नाम चंद्रशेखर आजाद। वहां जाके बैठता है, भाषण देता है, चला जाता है। फिर दूसरा नेता आया, डा-, नाम डॉक्टर हरविंदर सिंह, बैठता है, भाषण देता है, चला जाता है। फिर तीसरा नेता आता है, कुछ शक्ति दल का है, एडवोकेट रवि शायद, हाँ, वहां जाता है, हम धरना करेंगे, प्रदर्शन करेंगे, कलेक्ट्रेट घेरेंगे, ऐसा घेरेंगे, चला जाता है। उसके बाद में एक कॉल और आती है कि अब कलेक्ट्रेट पे शायद 19 तारीख है या 22 तारीख, कुछ ऐसा ही है, एक नया पर्चा आया है कि वहां सब लोग आए, घेराव करेंगे। उससे पहले एक पर्चा आता है। क्या हो रहा है, आप थोड़ा एनालिसिस करो। जिन पार्टियों के वो लीडर हैं वो पार्टियां कॉल नहीं दे रही हैं। अलग-अलग पार्टी हैं, नेशनल लेवल की पार्टी है, स्टेट लेवल की पार्टी है, वो कॉल दें अपने उसको बचाने के लिए, वो नहीं आ रही हैं बचाने के लिए, उनके स्टेटमेंट आ रहे हैं। और इधर के जो लोग हैं उनको भाषण का मौका मिल रहा है, उनको चेहरा चमकाने का मौका मिल रहा है, वो जा रहे हैं। मैं किस लिए आपको बोल रहा हूं, क्योंकि अलग-अलग जा रहे हैं। अगर उनको चेहरा नहीं चमकाना होता, उनको सच में मदद करनी होती, तो वो पहले एक सभा करते, वो सारे आपस में बैठते, अपने मतभेद बुलाते, भुलाने के बाद कहते कि नहीं ये पिटाई हुई है, इस पिटाई में पार्टी से ऊपर या समाज की बात है, ऐसी बात है, तो सारे लोग बैठते। ना तो वो पार्टियां साथ बैठी, ना जो नेता जा रहे हैं वो साथ बैठे, पर वो जा रहे हैं और वहां जाके वहां बैठते हैं, फोटो खिंचवाते हैं, कहते बड़ा बुरा हुआ, बड़ा अच्छा हुआ, बड़ा खराब हुआ, सहानुभूति देते हैं और चले जाते हैं। होना हाना कुछ नहीं है, क्योंकि आप हर बार ये बता के आ रहे हैं कि हम अलग-अलग हैं, हम अलग-अलग हैं, हम अकेले अकेले हैं। हर बार आप ये बता के आ रहे हैं, हर नेता वहां ये बता के आ रहा है कि हम अलग-अलग हैं। अब स-, अभी हमारे एक नौजवान वकील ने जोश में कहा कि सारे संगठनों को, और उससे पहले जो डॉक्टर साहब हैं, मैं नाम भूल गया उनका, हनुमान सिंह शायद नाम है, उन्होंने कहा कि एक कॉल देनी चाहिए पूरे संगठनों को, और यहाँ जितने भी संघी हैं उनको भी सबको फ़ोन करने चाहिए। हमारी बहन जी जो एंकर थी उन्होंने भी कह दिया कि हाँ हम कॉल करेंगे। क्यों करें हम कॉल, और क्यों सारे संगठनों को इकट्ठा होना चाहिए, किस लिए? अगर आपको इतनी समझ नहीं है कि आपको धरना प्रदर्शन का एंड क्या हो सकता है, आपकी पिटाई भी हो सकती है, आपको वहां जेल भी हो सकती है, आपको मारा भी जा, जा सकता है, तो आपने समाज को साथ लेके चलना चाहिए था। ये कॉल धरने पे बैठने से पहले आनी चाहिए थी।
आपको कॉल दे के सबसे पहले पूछना चाहिए था कि हम यहाँ क्या करें, क्या ना करें। इतने सारे लोग हैं, इतने सारे बात हैं। आप खुद जाते हो, फंस जाते हो, फंसने के बाद रोते हो, रोने के बाद कहते हो समाज ने साथ नहीं दिया। आपने समाज का साथ लिया कब? आप तो समाज को ऑर्डर दे रहे हो, आज्ञा दे रहे हो कि अब हम फंस गए हैं, अब हम समाज की बेटी हैं, अब समाज के आगे हम भीख मांग रहे हैं, अब समाज हमको बचाए। और जब आप धरने पर बैठे तब आपने समाज को नहीं पूछा कि हम धरने पे बैठे या ना बैठे, कहाँ है समाज, कहाँ नहीं है। समाज को इस्तेमाल कर रहे हो या समाज से मदद मांग रहे हो? ये ठीक ऐसे है जैसे कोई लड़का लड़की जब आपस में प्रेम कर लेते हैं और जब शादी हो जाती है और उनके माँ बाप विरुद्ध हो जाते हैं और जब पुलिस में केस वगैरह लिखे जाते हैं तो वो फंस जाते हैं केस में। केस में फंसने के बाद जब उन पर केस बनता है तो बहुत सारे लोग उनसे कहते हैं, अब मदद क्यों मांग रहे हो? जब तुमने आपस में प्रेम संबंध बढ़ाए थे तब तुमको सोचना चाहिए था कि इसके परिणाम क्या होंगे, क्या नहीं होंगे। सामाजिक बातें हैं, आप सीखो पहले कि आप जो स्टेप उठा रहे हो वो सामाजिक है या प्राइवेट है। अगर वो प्राइवेट स्टेप है तो उसमें समाज की आवश्यकता क्या है, और अगर वो सामाजिक स्टेप है, सामाजिक बात है, तो समाज को पहले क्यों नहीं निमंत्रण है? समाज से पहले क्यों नहीं पूछते हो? समाज में क्यों नहीं बैठते हो? क्यों समाज के साथ नहीं रहते हो? तब तो अलग-अलग भागते हो, अलग-अलग नेता बनते हो, और जब फंस जाते हो तो समाज आता है। तो कितनी बार समाज मदद करे और किस किस की करे? यहाँ तो सभी ऐसा चल रहा है। इसलिए संघ नहीं जाते। संघ इसलिए नहीं जाते क्योंकि संघ अगर सभी के साथ ऐसे उलझते रहे, लाखों केस होते हैं डेली, लाखों लाखों पिटाइयां होती हैं, लाखों लोगों के साथ शोषण होता है। अगर सांघिक रूप से सब साथ नहीं आएंगे तो किस किस के साथ जाओगे? अलग-अलग तो सभी पिटेंगे, सारे नेता अलग-अलग हैं। जो हाथरस का कांड हुआ था उसमें सारे नेता गए, सबने फोटो खिंचवाए, सारे अलग-अलग गए। पहले भी हमने ये बात बताई, अब फिर बता रहे हैं, कुछ नहीं हो सकता अलग-अलग जाने से। ये जो फोटोबाजी, नेताबाजी होती है, भाषणबाजी होती है, ये समाज को नुकसान के अलावा कुछ नहीं देते। कभी ध्यान से देखो, ध्यान से सोचो, वो लोग जो ना धरना करते हैं ना प्रदर्शन करते हैं, वो हर चीज के मालिक हैं, उन पर कोई एट्रोसिटीज नहीं होती। वो संघ में रहते हैं, उनके सामूहिक निर्णय होते हैं, लोग उनके निर्णय को इंप्लीमेंट करते हैं, उनमें दिखावा नहीं होता। वो अलग-अलग नहीं भागते फोटो खिंचाने के लिए, वो अलग-अलग नेतागिरी नहीं करते, वो अलग-अलग ग्रुप नहीं बनाते, वो अलग-अलग संगठन नहीं बनाते, वो सब एक नेतृत्व में, एक कमान में, एक बात में चलते हैं। इसलिए अधिकार उनके घर आते हैं, इसलिए उनके बच्चों पर कोई प्रताड़ना नहीं होती, इसलिए वो हर चीज़ के मालिक हैं। झगड़ा किस बात का है? डॉक्टर रितु सिंह का क्या झगड़ा है? मेन झगड़ा सुनिए। पढ़ाना चाहती हैं, यूनिवर्सिटी कहती है आपको पढ़ाने की इजाज़त नहीं है।
लक्ष्मण सिंह का क्या था? पढ़ाना चाहते हैं, पर यूनिवर्सिटी कहती है कि आपको पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। यानी देश को टीचर की आवश्यकता नहीं है, ये मसला है। ये मसला है कि देश में अनपढ़ लोग हैं, पर उनको पढ़ाने के लिए टीचर अवेलेबल नहीं है। आप पढ़ाना चाहते हैं, पर आपको पढ़ाने की परमिशन नहीं है। यानी कि आपको पढ़ाया नहीं जा रहा है। ये मुद्दा है मेन। मुद्दा ये नहीं है कि डॉक्टर लक्ष्मण यादव की एडोक की नौकरी निकल गई या रितु सिंह की एडोक की नौकरी निकल गई। मुद्दा ये है कि पढ़ाने वाले तैयार हैं, पढ़ने वाले तैयार हैं, पर पढ़ाने वाले और पढ़ने वाले का जो सिस्टम है, वो सिस्टम नहीं दिया जाएगा। आपके बच्चे नहीं पढ़ सकते, चाहे बेशक आपके पास पढ़ाने वाले हैं। ये झगड़ा है असली। असली झगड़ा ये है कि भारत के अंदर पढ़ने वाले ज़्यादा हैं, पढ़ाने वाले भी ज़्यादा हैं, पर स्कूल कॉलेज नहीं खोले जाएँगे। आपको वो सिस्टम नहीं दिया जाएगा जिससे कि आप पढ़ सको। <coughs> ये झगड़ा है, ये लड़ाई है, इसको कौन लड़ेगा? एक व्यक्ति की नौकरी के लिए अगर आप सारी ताकत लगा दोगे, दो व्यक्ति की नौकरी के लिए सारी ताकत लगा दोगे, तो करोड़ों लोग जो अनपढ़ हैं उनके लिए कौन लड़ेगा, उनके लिए कौन बात करेगा, उनके लिए कहाँ बात आएगी? तो करोड़ों लोगों की समस्या के लिए करोड़ों लोग ही चाहिए। ये किसी छोटे मोटे संगठन या छोटे मोटे सांघिक या एकाध व्यक्ति या एकाध एकल स्टार या एकाध भाषणबाज या एकाध चेहरा चमकाने वाले किसी नेता की बस की बात नहीं है। इसके लिए ऐसे ही चाहिए जैसे ट्रक ड्राइवरों ने, सारे लोगों ने, ड्राइवर ने कह दिया कि ये रहे तुम्हारे ट्रक और ये रहे तुम्हारे ड्राइवर, अब हम इसकी नहीं चलाएँगे, बात खत्म हुई। इसको बोलते हैं असहयोग आंदोलन, नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट। दुनिया का सबसे बड़ा मूवमेंट इसको बोलते हैं। इसमें कोई एजिटेशन नहीं करना होता, इसमें कोई प्रदर्शन नहीं करना होता, बस काम खत्म, बंद कर दिया, हम सहयोग नहीं करेंगे, आपको कोई भी कानूनी रूप से कोई काम नहीं करा सकता। और सरकार को पता चल जाता है कि अब बात नहीं बनेगी। जब आप असहयोग आंदोलन में तरीके से काम करना सीख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि संघ की पावर क्या होती है, संघ की ताकत क्या होती है। पर जैसे ट्रक ड्राइवरों का नेटवर्क है कि एक कॉल आई कि आज से ट्रक नहीं चलेंगे, आज से ड्राइवर नहीं चलेंगे, और सबने बंद करके डाउन कर दिया, ऐसा नेटवर्क कहाँ है? उनतीस के उनतीस लाख संगठन आपस में लड़ रहे हैं, वो नेटवर्क में नहीं है, वो आपस में उलझे हुए हैं, वो एक दूसरे के विरुद्ध हैं। लड़के अपना चेहरा चमकाने के लिए अलग अलग जाके नेतागिरी करते हैं। अभी रितु सिंह के पास में एक लड़का आया, नाम अभिषेक जाटव, नया लड़का है, उसको चंद्रशेखर आजाद की तरह नया बनना है, खूब चिल्लाता है, चीखता है, नया बच्चा है, उसे पता नहीं क्या होगा क्या नहीं। चीखने चिल्लाने को नेतागिरी की गारंटी मानते हैं, जेल जाने को नेतागिरी की गारंटी मानते हैं, जोर जोर से चिल्लाने को, लोगों का आकर्षण को नेतागिरी की गारंटी मानते हैं। ये हमारे विनाश के कारण हैं।
ये हमारे पतन के कारण हैं। सत्तर साल में चीखने चिल्लाने से, नेतागिरी से, भाषणबाज से हमको कुछ नहीं मिला, बल्कि हमारा सब कुछ जा चुका है। इसका एनालिसिस कर लेना चाहिए, इसका ध्यान लगा लेना चाहिए, इसको सोच लेना चाहिए कि चीखने चिल्लाने से, नेतागिरी से क्या मिला। कोई बहुत जल्दी कह देगा आपसे, अरे अगर कोई हमारा लड़का मर गया, कोई बच्चा मर गया तो क्या करें, चीखें नहीं, चिल्लाएं नहीं, एजिटेशन ना करें, प्रदर्शन ना ना करें। खूब करो ना प्रदर्शन, खूब चिल्लाओ, पर क्या चिल्लाने से कोई बच्चा जिंदा हुआ? क्या एजिटेशन करने से कोई बच्चा जिंदा हुआ? क्या चिल्लाने से, एजिटेशन करने से बाद में बच्चे ब-, मरने बंद हो गए? तो इसको भी सोच लो जरा, इसको भी देख देख लो जरा, क्योंकि जितना एजिटेशन आप चिल्लाने में करते हो, अगर इतना ही काम आपने इकट्ठा होने में किया होता, सामूहिक रूप से इकट्ठा होने में किया होता, इन संगठनों के लोगों को डंडों से हिलकाया होता, इनको दुत्कारा होता, इनको गाली बकी होती जो अलग-अलग टुकड़ों में चलते हैं, और ये इकट्ठे हो गए होते, तो लड़का मरता कहाँ, तो रितु सिंह की नौकरी जाती कहाँ, तो लक्ष्मण यादव को निकालता कौन? फिर तो निकालने वाले भी आप थे और आप उसको रखने वाले भी आप थे, फिर तो कॉलेज भी आपके, फिर तो यूनिवर्सिटी भी आपकी, फिर तो आप मालिक होते। पर यह काम नहीं होता, पर यह काम नहीं करते। क्यों नहीं करते ये काम? क्योंकि इस काम करने में मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है, इकट्ठा होने का काम ज़्यादा मेहनत का है। सड़क पे लड़ने का, गाली बकने का काम आसान है, इकट्ठा करके देख लो, इकट्ठे नहीं होंगे, गाली बकने में एक्सपर्ट हैं। तो समझदारी की कमी है। इस समझदारी की कमी को संघ बार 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 बताता है और समझाता है और कहता है और कहता है कि पुरानी हिस्ट्री उठा लो, पुराना इतिहास उठा लो और चेक कर लो और आओ बहस कर लेते हैं, आओ तर्क कर लेते हैं, आओ वितर्क कर लेते हैं। जो लोग सांघिक रूप से इकट्ठे रहते हैं, कितने हैं? दो करोड़ लोग हैं सिख, कभी एजिटेशन नहीं करते, खूब पावरफुल लोग हैं, पर सारे अधिकार उनके घर चले जाते हैं और कोई एजिटेशन नहीं करते वो, और उनके बच्चे सुरक्षित रहते हैं, सब कुछ उनका ठीक ठीक रहता है। पर यहाँ करोड़ों लोग हैं, कई सौ करोड़ लोग हैं, पर ये सारे के सारे हमेशा सड़कों पर आंदोलन ही करते रहते हैं, पिटते ही रहते हैं, ये गरीब के गरीब ही रहते हैं, क्योंकि सांघिक रचना में नहीं आते, क्योंकि एक साथ इकट्ठे होकर नहीं आते। अलग अलग लोग जब आते हैं तो सरकारों को ये बताते हैं कि हम अलग अलग हैं, हमको पीटा जा सकता है, हम इकट्ठे नहीं हैं। ये बार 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 बताते हैं। जब किसी एजिटेशन पे दस लोग अलग अलग एजिटेशन करने जाते हैं तो पीटने वाले का बल बढ़ जाता है, ये तो अलग अलग हैं, ये तो अलग अलग हैं, इसको पीटा जा सकता है। ठीक वैसे है जैसे ही एक कहानी चलती है, कोई मुगल जो यहाँ भारत में आता है और भारत में आके वो हमला करता है, तो रात को डेरे में अपने अपने लोग रहते हैं, मुगल भी अपने डेरे में चले जाते हैं युद्ध लड़ने के बाद, और जो भारत के लोग हैं वो भी अलग डेरे में चले जाते हैं। तो वो दूर पहाड़ी से जो मुगल उनका राजा है वो कहता है कि ये अलग अलग आग क्यों जल रही है इनके डेरे में?
तो मुखबर कहता है कि इनमें अलग अलग फूट है, ये एक साथ बैठ के खाना नहीं खाते, इनमें छोटा बड़ा चलता है, इनमें जाति सिस्टम है, ये टुकड़ों में टूटी हुई सेना है, इसलिए इनके खाने भी अलग अलग बनते हैं। तो मुगल मुस्कुराता है और कहता है कि हम जीत गए, आराम से सो जाओ, हमें कोई नहीं हरा सकता, क्योंकि जिनके खाने साथ ना बनते हों वो क्या क्या लड़ेंगे। तो जो दुख में साथ ना चलता हो, जो मौत में साथ ना जाता हो, जो गम में साथ ना जाता हो, जो इकट्ठे होकर बात ना कर सकते हो गम में, जो मुसीबत में एक साथ काम ना कर सकते हो, उनका मरना तय है, वो सबको पता है। हमारा आरक्षण क्यों गया? क्योंकि आरक्षण को बचाने वाले बहुत संगठन बन गए और सब संगठनों ने अलग अलग कॉल दी और सबको लोगों ने पैसा दिया, पर किसी ने भी ये नहीं कहा अरे हराम के पिल्लो, जब आरक्षण ही बचाना है तो इकट्ठे होके क्यों नहीं आते हो? जब मुद्दा एक है, आरक्षण एक है, लड़ना सरकार से है, तो इकट्ठे होके क्यों नहीं आते हो? पर किसी ने कहा नहीं, इसलिए आरक्षण चला गया। फिर बात आई संविधान को बचाने की। संविधान को बचाने की संस्थाएँ खुल गईं, संविधान को यात्रा होने लगी, अलग अलग संविधान को बचाने के लिए अलग अलग लोग काम कर रहे हैं, अलग अलग विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। अरे भिंडी के बीज हो, संविधान एक है, देश एक है, तुम अलग अलग संविधान बचाओगे तो संविधान बचेगा या मरेगा? ये छोटी सी बात समझ नहीं आती। और अब ईवीएम के मुद्दे पे चार पार्टियाँ आ चुकी हैं। एक वामन मेश्राम की पार्टी अलग करेगी प्रदर्शन, एक उदित राज का अलग से सिस्टम आया हुआ है। मैं जो सोशल मीडिया पे वो बता रहा हूँ आपको। एक वो जो एडवोकेट है भानु प्रताप, उन्होंने अलग प्रदर्शन किया है और उससे एक दिन पहले एक अलग प्रदर्शन हुआ और एक पर्चा मैंने और देखा है। अरे अलग अलग बचाओगे तुम ईवीएम को, अलग अलग बंद करोगे, तुम्हारी बुद्धि कहाँ सड़ गई है? तुमको कोई कहने वाला है नहीं है, ये तुमको कुछ अच्छा बुरा लगता नहीं आता है, तुम काय के बुद्धिजीवी, तुमको समझ में नहीं आता बिल्कुल भी। तो ईवीएम कहीं बचने वाला नहीं है। इसलिए मैं बोल रहा हूं आपको कि ये संघ बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि सांघिक स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। नागपुर के अंदर सभा हुई, नागपुर की सभा में हम वहां देखा आपस में कपड़े फाड़ने लग रहे लोग आपस में। मेन मुद्दा जो इकट्ठा करने वाला है उस पर ध्यान नहीं। नागपुर शहर की हालत है जहां बाबा साहब Ambedkar ने पूरी ताकत लगाई और जहां दीक्षा दी कि ये लोग समझदार होंगे, वहां भी समझदारी की बहुत बड़ी कमी है। इसलिए आपको बार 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 बताता हूं, ये संघ आखिरी उम्मीद है। यही लताड़ सकता है, यही कह सकता है, और कोई नहीं कहता। बाकी सब में तो अकल भी नहीं है, बता देता हूं, अकल भी नहीं है, सोच भी नहीं है कि इकट्ठे होने की। पूरे भारत में अगर सांघिक सोच कहीं है तो ये संघ के लोगों की है। ये लिख के दिया जा सकता है इस बात की कि कोई नहीं कह रहा है कि इकट्ठे आना। आज भी सब लोग अलग अलग ही काम करने में लगे हुए हैं, सब अलग अलग पर्चे निकाल रहे हैं, सब अलग अलग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। <coughs> कोई कमाल की बात है कि दो काउंसलर पिट गए और वहां उनको समझ नहीं आ रही और सारे लोग नेतागिरी करने अलग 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 चले गए।
कितने कमाल की बात है कि रितु सिंह के प्रदर्शन में सब लोग अलग अलग आए, सब आए, भीम आर्मी आई, ये आर्मी आई, वो नेता आया, ये नेता आया, वो आया, हम रोज देख रहे हैं सारी बात है, सब अलग अलग, और कोई ये कहने वाला नहीं अरे तुम सारे एक साथ इकट्ठे होके एक, एक साथ आ जाते, मामला बन जाता, पर नहीं आए, <coughs> आएंगे भी नहीं। रितु सिंह को नौकरी दिलाना या न्याय दिलाना मकसद नहीं है, मकसद है रितु सिंह के प्लेटफॉर्म पर जाके अपना चेहरा चमकाना, एमएलए एमपी का टिकट लेना, राजनीति में कहीं एमएलसी पीएमएलसी कोई राज्यसभा का मेंबर बन जाना, ये उद्देश्य है लोगों के छोटे-छोटे। अगर बड़ा उद्देश्य होता, सांघिक उद्देश्य होता, तो इस संघ के बारे में सोचते। इस सांघिक प्रक्रिया में जो हम दिन रात यहाँ बोल रहे हैं, और हम तो बाकायदा कई बार गाली के साथ नवाजते हैं, हम इस बात को स्वीकार करते हैं कि हम गालियां भी देते हैं, पर गालियां भी चबा जाते हैं लोग, गालियां भी खा जाते हैं। इतने बेशरम, इतने मोटी खाल के हो गए हैं कि समझ में नहीं आती कि सीधे सीधे गालियां पड़ रही हैं कि इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ, हमारे बच्चे मारे जा रहे हैं, उसका भी कोई असर नहीं है। कितनी मोटी चमड़ी हो गई है, चमड़ी इतनी मोटी हो गई है और बुद्धि उससे भी ज्यादा मोटी हो गई है। समझ में नहीं आती कि महापुरुषों ने क्या कहा, क्या नहीं कहा। डॉक्टर Ambedkar ने कब कहा था इन संगठनों को कि तुम अलग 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 जाना किसी के यहाँ दुख प्रकट करने। कब डॉक्टर Ambedkar ने यह कहा था कि तुम अलग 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 जाना किसी प्रदर्शन के अंदर। कब डॉक्टर Ambedkar ने यह कहा था कि तुम उनके संविधान को बचाने के लिए अलग अलग संस्थाएं बनाना, अलग अलग जाना। कब डॉक्टर Ambedkar ने उनको यह कहा था कि तुम ईवीएम के मुद्दे पर अलग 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 जाना। समझ में नहीं आती कौन से महापुरुष को मानते हैं, कौन से महापुरुष को नहीं मानते हैं। जयकारा लगाते हैं डॉक्टर Ambedkar का और काम करते हैं अलग अलग, और कोई कहने और सुनने वाला है नहीं। इसलिए समण संघ जो काम कर रहा है और समण संघ जो बात कर रहा है वो इसलिए इंपॉर्टेंट है कि पूरे भारत में अकेले हम हैं जो जूझ रहे हैं और जो लड़ रहे हैं। ये हम बहुत लाचार होकर इस बात को कहते हैं कि अगर संघ किसी भी हालत में कहीं बैठ गए या कोई दिक्कत हो गई तो फिर आगे उम्मीद नहीं है किसी भी। सारी bamcef एक दूसरे से उलझ रही हैं, bamcef लगभग खत्म हो चुकी हैं, bamcef का कंसेप्ट खत्म हो चुका है। bamcef का कंसेप्ट था नॉन एजिटेशन, नॉन रिलीजियस और नॉन पॉलिटिकल। अब वो पॉलिटिकल भी हो गई हैं, रिलीजियस भी हो गई हैं और वो एजिटेशन भी करती हैं। उनका जो सांघिक स्ट्रक्चर था वो टूट के संगठनों में टुकड़ों टुकड़ों में बदल चुका है, उनके चालीस टुकड़े हो चुके हैं, कोई उम्मीद नहीं है उनसे। इसलिए बार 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 यहाँ बताते हैं कि इसमें जुड़ते जाइए, जोड़ते जाइए, जुड़ते जाइए, जोड़ते जाइए, जुड़ते जाइए, जोड़ते जाइए। अगर जीतना है तो, अगर बच्चों को बचाना है तो, वरना तो कोई दिन नहीं है। बहुत तेजी से काम चल रहा है। जब हमारे सारे नौकरी, संसाधन, पैसे, हमारी एजुकेशन, हमारी हेल्थ, हमारे बच्चे, हमारे मकान, ये सब धीरे धीरे हमारी आंखों के सामने से जाएंगे और जैसे आए हैं वैसे जाएंगे।
एजुकेशन जैसे आई, कैसे एजुकेशन आई? बाबा साहब डॉक्टर Ambedkar ने हमारे लिए एजुकेशन का राइट किया, एजुकेशन हमको मिली, एजुकेशन में हमें रिजर्वेशन दिया, हमारी सीटें रिजर्व कराई, हमारे लिए फ़ीस माफ़ करवाई, हमारे लोग पाँच पाँच दस दस पैसे की फ़ीस में पढ़े। तो क्या मिला? एजुकेशन का राइट और एजुकेशन की फ़ीस माफ़, दो चीज़ें हमें मिली। तो आपकी दोनों चीज़ जा रही हैं। सबसे पहले उन्होंने फ़ीस ख़त्म कर दी, अब आपको सस्ते में नहीं मिलती एजुकेशन, अब आपको पूरा पैसा देना पड़ेगा। तो बहुत लोग नहीं पढ़ पाएँगे, जिनके पास खाने को भी पैसा नहीं है वो नहीं पढ़ पाएँगे, और आप उनको पढ़ा भी नहीं सकते क्योंकि आपके पास भी इतने पैसे नहीं है, आप भी कोई धंधा सेठ नहीं हो जो उनको पढ़ा दोगे, और आपके कोई स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी भी नहीं है। और दूसरा जो था वो था रिजर्वेशन, एजुकेशन का रिजर्वेशन। तो प्राइवेट यूनिवर्सिटियों में एजुकेशन का रिजर्वेशन नहीं है, और अगर रिजर्वेशन है तो भी वो महँगे पे, पैसों पे है। अगर अट्ठारह लाख में एक एडमिशन जनरल का होगा तो आपका सोलह लाख में, बारह लाख, चौदह लाख में है, तो दो चार लाख कम भी हो गए तो उसमें क्या कर लोगे आप? तो आपका रिजर्वेशन भी गया, जो, जो आपका एडमिशन का राइट था, और आपका पैसा जो फीस माफ़ थी वो भी गई। तो कैसे लोगे एजुकेशन? और अगर घर बेच के एजुकेशन ले भी लोगे तो नौकरी कहाँ करोगे? अगर आप किसी भी स्ट्रीम में जाते हो, अगर आप एडवोकेट बनते हो तो आपको केस नहीं मिलेंगे। आप किसी प्राइवेट उसमें जो इनकी कॉर्पोरेट सेक्टर की जो होती है यूनिट, उसके अंदर जो एडवोकेसी होती है उसमें तो वो लेंगे नहीं, और सरकारी नौकरियाँ हैं नहीं, और हैं भी तो आपको मिलने वाली नहीं है। तो आपको प्राइवेट प्रैक्टिस करोगे तो आपको क्लाइंट नहीं मिलेगा, क्योंकि आपके लोगों के पास तो पैसे नहीं है, क्लाइंट जिनके पास है वो आपको देंगे नहीं। आप अगर एमबीबीएस एक आध करोड़ रुपए दे के बन भी जाओगे तो कहाँ करोगे? सरकारी नौकरी मिलेंगी नहीं, हॉस्पिटल बिक रहे हैं, और प्राइवेट के अंदर आपको बीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार रुपये मिलेगा और बारह घंटे आपकी खिंचाई करेगा। आप अगर कहीं पीएचडी कर लेते हैं, कहीं डॉक्टरेट कर लेते हैं, तो यूनिवर्सिटी सब प्राइवेट है, आपको रखेगा नहीं। डॉक्टर लक्ष्मण का झगड़ा चल रहा है, डॉक्टर जीतू सिंह का झगड़ा चल रहा है, और भी लोगों का झगड़ा है जो पहले चला था, तो नौकरियाँ मिलेंगी नहीं। एक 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 वैकेंसी निकालते हैं और अपने अपने आदमियों को रोस्टर पर भरते हैं। रोस्टर से वो लड़ रहे हैं पर कामयाब नहीं है। आप करोगे क्या अगर एजुकेशन भी ले लोगे? इंडस्ट्री आपके पास है नहीं, ज़मीन जायदाद आपके पास है नहीं, खेतीबाड़ी आपके पास है नहीं, ले दे के एक सर्विस सेक्टर था और उसमें भी एजुकेशन ख़त्म, नौकरियाँ ख़त्म, तो कैसे बात बनेगी? और ऊपर से मशीनें आ रही हैं, मशीनों से आदमी जो लेबर का काम करता है, मजदूरी का काम करता है, चाहे वो खेत में चाहे खलियान में, कहीं भी हर जगह मशीन आ रही हैं, तो काम कैसे करोगे? तो खाना कैसे आएगा? तो पेट कैसे भरोगे? तो शरीर का डेवलपमेंट कैसे होगा? तो ब्रेन का डेवलपमेंट कैसे होगा? तो लड़ोगे कहाँ से फिर? भूखा तो जो भगवान बुद्ध हैं वो भी नहीं लड़ पाए। भूखे थे तो उनको समझ में आ गया कि भूखे होने से bodhi प्राप्त नहीं होती, तो खाना खाया पहले, शरीर ठीक किया, तब bodhi प्राप्त हुई। तो भूखा आदमी तो रोटी के अलावा कुछ सोचता नहीं, आज़ादी वाज़ादी या जो मिशन मूवमेंट है वो तो गया सब साइड में। इसलिए समण संघ बहुत इंपॉर्टेंट है।
तो समन संघ में करना क्या है? समन संघ से जुड़ने के लिए आपको अपना मन तैयार करना पड़ेगा, इसकी बातें समझनी पड़ेंगी, इसका जो समण ग्रंथ है वो समझना पड़ेगा, अपने जितने आसपास के लोग हैं उनको कहना पड़ेगा, उनको बताना पड़ेगा कि बिना इकट्ठे हुए हम जीत नहीं सकते। अगर किसी में कोई संशय है, किसी को अगर डाउट है तो आए यहाँ और आके बहस कर ले, और खूब बहस कर ले। बिना इकट्ठे हुए कुछ नहीं हो सकता। और कोई व्यक्ति ऐसा है जो बिना लोगों को इकट्ठे किए हुए हमारे अधिकार वापस करा सकता है तो ले आओ उसको, हम उसके पैर धो के पिएंगे। कोई नेता ऐसा हो जो ये कहता हो कि मैं ये काम कर दूंगा और बिना लोगों के इकट्ठे करे हुए आपके अधिकार दे दूंगा, तो ले आओ उसको, हम उसके गले में हीरो की माला डालें और उसके पैरों की गंदगी को धो के पिएंगे। धो के लिटरली बोल रहे हैं, इसको धो के पिएंगे हम। पर ऐसा कोई व्यक्ति दुनिया में है नहीं। स्वयं सिद्धार्थ गौतम यानी गौतम बुद्ध भी नहीं थे। गौतम बुद्ध भी संघ बनाया, संघ बना के bodhi फैलाई है। बिना संघ के bodhi भी नहीं फैली, बिना संघ के ज्ञान भी नहीं फैला। दुनिया में जो भी लोग हैं उनके पीछे संघ रहा है, चाहे वो किसी भी अवस्था में कैसा भी रहा हो। <clears throat> व्यक्तियों के नाम हो सकते हैं पर काम संघ ने किए हैं। और अब स्थिति ये हो रही है कि लोग अपने नाम के चक्कर में इतने ज़्यादा उछलते कूदते हैं कि और हमारा बेड़ा गर्क हो रहा है। इसलिए संघ ने व्यक्तियों को प्रमोट ना करने का बीड़ा उठाया कि हम व्यक्ति को प्रमोट नहीं करेंगे, हम संघ को प्रमोट करेंगे और संघ के लिए काम करेंगे और संघ की सेवा करेंगे, जो हमारी पुरानी पद्धति है और पुराने नियम हमने निकाले। तो हमको जुड़ने जोड़ने के लिए पोर्टल माध्यम है, जो 11 फरवरी का हमारा संतों का समागम है वो माध्यम है, और इसके अलावा समण ग्रंथ में जो नाम लिखे वो माध्यम है, या जो कोई समण संघी है वो माध्यम है। पर यह काम तेजी से करना है। बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि आखिर समण संघ कैसे करेगा, क्या करेगा। बहुत सारे प्रश्न आते हैं, कैसे करेंगे, हर जगह को प्रश्न आते हैं। पहला प्रश्न आता है उद्देश्य क्या है। तो नए लोग यहाँ दो चार होंगे तो बता देते हैं, उद्देश्य हमारा है समणों का सुख, समणों की सुरक्षा और समणों का विकास। फिर वो कहते हैं जी कैसे करोगे, तो हम उनसे साफ कहते हैं कि भैया इकट्ठे होंगे, इकट्ठे होने के बाद में जो इकट्ठे हुए लोग होते हैं उनको संविधान खुद ही उनका राइट उनके घर पहुंचा देता है। आप इस पर यकीन करें या ना करें, पर हम उदाहरण के लिए बता सकते हैं, हमारे अलावा सब लोगों के अधिकार उनके घर पहुंच जाते हैं। हमारे अलावा बाकी सब लोगों के अधिकार उनके घर पहुंच जाते हैं। ना तो वो एजिटेशन करते हैं, ना वो प्रदर्शन करते हैं, ना वो हल्ला मचाते हैं, ना वो मांगते हैं, ना वो कुछ नहीं करते, वो सिर्फ इकट्ठे रहते हैं, अधिकार उनके घर पहुंच जाते हैं।
बहुत सारे लोग पूछते हैं, बिना राजनीति के कैसे करोगे? अरे भैया, राजनीति की आवश्यकता के लिए लोगों की आवश्यकता होती है। आप राजनीति कर लेना जिसको करनी है। संघ में राजनीति के लिए मना नहीं है। संघ राजनीति में नहीं जाएगा, बाकी कोई भी संघी जा सकता है। राजनीति करो, खूब करो, पर क्या बिना लोगों के इकट्ठे करे राजनीति कर लोगे? या पहले राजनीति करोगे, बाद में इकट्ठा करोगे? आज तक सब लोगों ने राजनीतिक पार्टियाँ पहले बनाई हैं, लोग बाद में इकट्ठे किए हैं, फिर भी परिणाम नहीं आते। और संघों में तो बिना राजनीतिक के परिणाम आ जाते हैं। देख लो दूसरे संघों को, दुनिया में जितने भी संघ चलते हैं उनको देख लो, उनकी राजनीतिक पार्टी कब बनी, कब नहीं बनी, कैसे बनी, वो बिना राजनीतिक पार्टी भी मौज करते हैं। आप हरियाणा के जाटों को देख लो, उनकी कोई राजनीतिक पार्टी आज की डेट में कामयाब नहीं है, उसकी कोई वहाँ सरकार नहीं है, सरकार दूध दूसरे लोगों की है, पर जाटों के संघ को वहाँ फ़ायदा होता है, उनको कोई नुकसान नहीं है, उनका सुख, उनका विकास, उनकी सुरक्षा अभी भी उनको मिलती है। और अगर किसी को नहीं देख सकते हो तो मुसलमानों को देख लो, भारत के मुसलमान इकट्ठे रहते हैं, बेशक उनके पास पैसे नहीं है, बेशक उनके पास एजुकेशन ज़्यादा नहीं है, बेशक वो गरीब हैं, पर वो सुरक्षित हैं। विकास तो नहीं हो रहा पर सुरक्षित हैं वो। तो संघ में सुरक्षा की गारंटी है। आप कुछ भी उठा के देखोगे तो कोई भी काम करने के लिए लोगों को इकट्ठा करना पहली शर्त है। पहली शर्त। कोई ये कहता हो कि जी बिना लोगों को इकट्ठे करे मैं सारे काम कर दूँगा, ऐसे देव को, ऐसे देवता को, ऐसी देवी को, ऐसे महापुरुष को, ऐसे महादेव को तुरंत लेके आना चाहिए और संघ में लेके आना चाहिए। और हम तो उसके हाथ जोड़ें और उसका घंटा बजाएँ और उसके माथे पर तिलक लगाएँ और जयकारा लगाएँ, भाई इससे बढ़िया क्या बात होगी। पर ऐसा संभव नहीं है। भारत में भी जो लोग कामयाब हैं उनके पास भी संघ है, उन्होंने भी लोग इकट्ठे कर रखे हैं, उनके परमानेंट लोग इकट्ठे हैं। वो कोई एजिटेशन नहीं करते हैं, वो कोई धरना नहीं करते हैं, वो कोई प्रदर्शन नहीं करते हैं, सिर्फ अपने संघ की सेवा करते हैं, अपने संघ का आदेश मानते हैं, अपने संघ का आदेश को मानते हैं। उनके टुकड़े नहीं हैं, उनके जितने संगठन हैं उनके अनुसार चलते हैं। इसको समझ लो, इसको जान लो। इसलिए 11 फरवरी को आना बहुत जरूरी है। आपके आने से कोई क्रांति नहीं होगी, पर आपके आने से पुरानी जो क्रांति है उसका आप स्वाद चखोगे और आप दो कदम आगे बढ़ोगे अपने सुख की तरफ से। जब आप इकट्ठे होगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा कि हमारे इतने सारे लोग हैं जो बिना किसी लालच के, बिना राजनीतिक लालच के, बिना एमपी एमएलए के लालच के, बिना किसी ऐसे कारण के वो परिवार के रूप में इकट्ठे होते हैं, वो एक दूसरे की मदद करते हैं। इससे आपको ये एहसास होगा कि हाँ, हम पुराने संगी हैं। वहाँ आपको ये एहसास होगा कि हम बिना मतलब के भी इकट्ठे होते हैं, बिना एट्रोसिटीज़ के भी इकट्ठे होते हैं। जो लोग सुख में इकट्ठे होते हैं उनके पास दुख नहीं आता।
और जो लोग दुख में इकट्ठे होते हैं उनके पास फिर दुख लौट के आता है, क्योंकि वो मतलबी लोग होते हैं जो दुख में इकट्ठे होते हैं, और जो सुख में इकट्ठे होते हैं वो बहुत सहयोगी लोग होते हैं, उनके पास दुख फटकता ही नहीं है। आप किसी का हालचाल पूछते रहोगे, हालचाल पूछते रहोगे और फिर कभी उसे कोई कष्ट होगा तो आप ऐसे ही मिलोगे उसे जैसे हालचाल पूछ रहे हैं और उसका कष्ट दूर हो जाएगा। पर अगर किसी के कष्ट में ही आप जाओगे तो वो बार बार कहेगा अरे इसे जब कष्ट होता तभी आता है, जब इसे कष्ट होता तभी आता है, वैसे तो कभी हालचाल पूछने आया नहीं। तो संघ की प्रक्रिया बहुत प्यारी प्रक्रिया है, बहुत अच्छी प्रक्रिया है, जो हमें एक दूसरे से जोड़ने में, शांति के समय प्यार से वार्ता करने में और एक दूसरे के सुख दुख में काम आने के लिए होती है। ये सारे संगठनों से हटके है। संगठन जब भी कॉल देते हैं मुसीबत में देते हैं, कभी सुख में नहीं बुलाते आपको, पर संघ हमेशा आपको सुख में बुलाता है। जो सुख में इकट्ठे होते हैं उनको दुख नहीं आता, कभी भी, कभी भी जिंदगी में दुख नहीं आता। इसलिए आपको 11 फरवरी को परिवार के साथ आना है। जो लोग आ सकें आएँ, जो लोग नहीं आ सकते वो आने की कोशिश करें या किसी को भेजने की कोशिश करें। संघ लगातार बढ़ रहा है, तेज़ी से बढ़ रहा है, इसके बहुत अच्छे सिम्टम्स आ रहे हैं। पुराने लोग भी इसमें लौट लौट के आ रहे हैं जो चले गए थे। संघ को बताने के लिए संघ ग्रंथ लें, संघ ग्रंथ के बारे में बताएं, संघ की जानकारी लोगों को दें, संघ के बारे में लोगों को विस्तार से बातचीत करें, उनके सवाल जवाब यहाँ लेके आएँ, उनको बोलें कि आप संघ और संगठन में क्या अंतर है, उसको सवाल जवाब यहाँ पूछें, सारी बात यहाँ पूछें। और ये जो धरना प्रदर्शन जो चीज़ें हमारी चलती हैं ये हमारे यहाँ नहीं होती। फिर भी अगर किसी को मदद चाहिए तो पहले संघ में आए, धरना प्रदर्शन करने से पहले संघ में आए, संघ से बात करे, संघ का जो फैसला होगा, संघ जो सलाह देगा उस पर वो चले, उसे माने, तो हो सकता है कि उसको कष्ट ही ना हो, उसके कष्ट दूर हो जाए। ये मैं अपने अनुभव से बता रहा हूँ। मैंने बहुत सारे धरना प्रदर्शनों में हिस्सा लिया है, धरना प्रदर्शन में मैं बहुत गया हूँ। धरना प्रदर्शनों में जो एक आध दिन का होता है उसमें तो तफरी होती है और मौज होती है, और जो लंबे धरना प्रदर्शन होते हैं उसमें आदमी बहुत परेशान हो जाता है। कई बार ऐसी स्थिति आती है कि वो रोता है रात को कि हमको कोई यहाँ से रेस्पेक्टेबल तरीके से उठा ले, या हमें कोई जूस पिला दे, या इज्जत बच जाए हमारी। सरकारें सुनती नहीं हैं, जो लोग अलग अलग धरना प्रदर्शन करते हैं उनकी नहीं सुनती, पर जो सामूहिक रूप से करते हैं वो कामयाब हो जाते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। इसलिए सांघिक रूप से धरना प्रदर्शन करना चाहिए, और सांघिक रूप से धरना प्रदर्शन के लिए आपको पहले सांघिक होना चाहिए, और जो लोग सांघिक हो जाते हैं फिर उनको धरना प्रदर्शन की आवश्यकता भी नहीं होती। ये बात भी सच है। मेरी किसी बात से अगर किसी को कोई हानि हुई हो तो मैं संघ से माफ़ी चाहता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघ नमामि, संघ नमामि, संघ नमामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
Dhammaं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
Sanghaं शरणं गच्छामि।
Dutiyampi buddhaṃ शरणं गच्छामि।
Dutiyampi buddhaṃ शरणं गच्छामि।
Dutiyampi dhammaṃ शरणं गच्छामि।
Dutiyampi dhammaṃ शरणं गच्छामि।
Dutiyampi saṅghaṃ शरणं गच्छामि।
Dutiyampi saṅghaṃ शरणं गच्छामि।
Tatiyampi buddhaṃ शरणं गच्छामि।
Tatiyampi buddhaṃ शरणं गच्छामि।
Tatiyampi dhammaṃ शरणं गच्छामि।
Tatiyampi dhammaṃ शरणं गच्छामि।
Tatiyampi saṅghaṃ शरणं गच्छामि।
Tatiyampi saṅghaṃ शरणं गच्छामि।